बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और इस लेक्चर में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम जिस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं वो है diffusion models. Diffusion मॉडल क्या होते हैं और किस तरीके से ये generative ai के अंदर ज़रूरत में पेश आते हैं। आपने देखा होगा कि there are many models out there जो आप एक प्रॉम्प्ट लिखते हैं और प्रॉम्प्ट लिखते साथ ही आपके पास इमेजेस क्रिएट होके जनरेट होके आ जाती हैं। And there are many models out there जो टोटली फ्री हैं। देयर आर फ्यू मॉडल्स जिनमें डाली है, मिड जर्नी है, there are many other models similar to that, मैं अभी उनकी बात नहीं करने वाला, जो आपको प्रॉम्प्ट के बाद एक generative ai की बेस पे तस्वीर बना के देते हैं और जितना अच्छा आपका प्रॉम्प्ट होता है उतनी अच्छी तस्वीर आ जाती है। इसी तरीके से कुछ मॉडल्स हैं जो डिफ्यूजन एल्गोरिथम की बेस पे चलते हैं। अब डिफ्यूजन मॉडल क्या होता है हम इसको देखेंगे, और ये बेसिकली एक Machine Learning या generative ai की फर्दर क्लास है जिसके अंदर आप किसी डेटा पे अपने मॉडल को ट्रेन करते हैं and then you create a new thing. Generative AI की एग्जांपल और उसकी डेफिनेशन भी यही कहती है। इस पूरे लेक्चर के अंदर generative ai के मॉडल्स कौन-कौन से हैं, कैसे वो काम करते हैं, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट को हम देखेंगे and then we are going to use TensorFlow and we need we are going to use stable diffusion models inside TensorFlow to generate our images. और होपफुली आपको इसकी समझ भी आएगी। ऑन द अदर साइड ये पूरे का पूरा मॉडल हम अपने पीसी में डाउनलोड भी करेंगे और लोकली अपने पीसी के अंदर आप stable diffusion को चला भी पाएंगे। I know इसके लिए आपको स्पेस भी ज़्यादा चाहिए होगी और इसके लिए आपको मेमोरी और रैम वगैरह और आपका जीपीयू भी ज़्यादा चाहिए होगा। If you don't want to run in your locally on your PC then you can use that on Google Colab as well. तो लेट्स सी ये कौन से मॉडल और कैसे काम करते हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। जैसे मैंने आपको बताया कि हम diffusion models की बात कर रहे हैं। Diffusion models होते क्या हैं, सबसे पहली चीज़ इनकी डेफिनेशन हम देखते हैं एंड you will see के डेफिनेशन से हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि diffusion models कैसे काम करते हैं एंड क्या होते हैं। So diffusion diffusion models are class of generative models, ठीक है। Generative ai के अंदर ये जनरेटिव मॉडल्स की क्लास है, known for their ability to generate high quality and realistic images, audio and other type of data. इससे इमेजेस भी बना सकते हैं रियलिस्टिक, ऑडियो भी बना सकते हैं and you can also generate any other type of data. सही है। तो हमारे पास generative ai के अंदर बेसिकली हम ट्रेन मॉडल करके कुछ नई चीज़ बनाते हैं। अगर वो नई चीज़ diffusion models के थ्रू बनती है, हाई क्वालिटी रियलिस्टिक और इमेजेस, ऑडियो एंड डेटा इसके बेस पे हम जनरेट कर सकते हैं। कैसे काम करते हैं ये model? They operate by gradually transforming random noise into a data distribution, mimicking the physical diffusion process. अब आपको पता है जब हम किसी चीज़ को डिफ्यूज़ कर देते हैं इसका मतलब है उसके अंदर हम रैंडम नॉइज़ ऐड कर रहे हैं। तो बेसिकली क्या होता है, ये रैंडम नॉइज़ ऐड करते हैं इनसाइड एनीथिंग जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन होती है, और उसकी बेस पे आपका फिजिकल डिफ्यूजन की बेस पे ये आगे काम करते हैं। डिफ्यूज़ करना क्या होता है, बेसिकली इंफॉर्मेशन को छोटी छोटी जगहों पे लेके जाना। अब फिजिकली अगर हम इसकी एग्जाम्पल देखें तो हमारे पास there are many types of stable diffusion models, diffusion models, लेकिन अगर हम फिजिक्स की डेफिनेशन देखें कि हमारे पास क्या होती है फिजिक्स के अंदर, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ डिफ्यूजन, डिफ्यूजन इन फिजिक्स।
मैंने यहाँ पे डिफ्यूजन इन फिजिक्स लिखा। अब डिफ्यूजन देखते हैं। अब ये विकीपीडिया से मैं इस वजह से आपको दिखा रहा हूँ कि sometimes you need to understand the concept और फिर आपको समझ आती है कि किस तरीके से हमारे पास जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होगा। यहाँ पे अगर गौर करें, डिफ्यूजन क्या होती है, is the movement of anything, किसी भी चीज़ की movement, for example atoms, ion, molecules, energy, और मैं यहाँ पे कहूँगा pixels, generally from a region of higher concentration to a region of lower concentration. यानी कि यहाँ पे अगर आपके पास हायर कंसंट्रेशन का रीजन है, डिफ्यूजन का मतलब है कि वो लोअर कंसंट्रेशन के रीजन में जा रहा है। अब इसकी मैं एग्जांपल देता हूँ। आपके पास एक परफ्यूम की बॉटल है, आपके पास परफ्यूम के अंदर जो खुशबू के मॉलिक्यूल हैं वो बेसिकली आपके पास कंसंट्रेटेड फॉर्म के अंदर है, यानी कि उसमें सारे के सारा परफ्यूम के मॉलिक्यूल्स या परफ्यूम का लिक्विड पड़ा हुआ है। जब आप उसे एक, एक वो मारते हैं ना, क्या बोलते हैं, स्प्रे करते हैं, जैसे आप लगाते हैं यहाँ पे तो वो फैलता है, वो डिफ्यूज़ होता है, हायर कंसंट्रेशन में से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाता है, यानी कि जहाँ पे वो वाले परफ्यूम के मॉलिक्यूल्स कम कंसंट्रेशन में पाए जा रहे हैं वहाँ पे ये मूव कर रहा है, यानी कि from higher concentration to lower concentration. यहाँ पे आपको समझ आ गई, ये होती है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या है? बेसिकली मूवमेंट ऑफ एनीथिंग, कोई भी चीज़ की movement from higher concentration to lower concentration. अब हम चलते हैं अपने कॉन्सेप्ट की तरफ जो मैं अभी आपको बता रहा था, diffusion mdoels की तरफ। अब समझिएगा, diffusion models are class of generative models known for their ability to generate high quality realistic image, audio and other types of data. They operate by gradually transforming random noise into a data distribution, ठीक है, mimicking the physical diffusion process, ठीक है। अब हमारे पास जब हम रैंडम नॉइज़ किसी जगह पे ऐड करेंगे वो बेसिकली एक फिजिकल डिफ्यूजन का प्रोसेस होगा, यानी कि हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ हम कोई नॉइज़ को लेके जा रहे हैं। अब वो नॉइज़ क्या है और किस तरीके से ये काम करते हैं, पहले तो हम वो देखते हैं। डिफ्यूजन मॉडल का बेसिक कंसेप्ट वही है जो फिजिक्स के अंदर हम डिफ्यूजन प्रोसेस जो है वो, अ, देखते हैं, ठीक है। अब अगर मैं इसी चीज़ को थोड़ा सा और एलेबोरेट करूं तो I will write here inside my Google search bar, if it opens, क्योंकि ज़ाहिर बात है मेरे पास इंटरनेट स्लो हो जाता है जब मैं लाइव स्ट्रीम कर रहा होता हूँ। सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ फिजिकल डिफ्यूजन, डिफ्यूजन, ठीक है। अब basically the process resulting from random motion of molecules by which there is a net flow of matter from a region of higher concentration to lower concentration, same वही चीज़ आ गई, ठीक है। तो फिजिक्स के अंदर और फिजिकल डिफ्यूजन के अंदर कोई इतना खास हमें फ़र्क नहीं नजर आया, is the same thing. Let's see model कैसे काम करता है। अब डिफ्यूजन के अंदर मॉडल कैसे काम करता है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज़ इसको ज़रा गौर से सुनिएगा। The operation of diffusion models involves two main processes. इसमें दो प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है। कौन कौन से दो प्रोसेसेस हैं? एक होता है फॉरवर्ड प्रॉपर, अ, प्रोसेस जिसको हम डिफ्यूजन बोलते हैं, एंड एक होता है रिवर्स प्रोसेस जिसको हम डी नॉइजिंग बोलते हैं। अब मैं आपको समझाता हूँ ये दोनों प्रोसेस कैसे चा-, काम करते हैं। फॉरवर्ड प्रोसेस के अंदर क्या होता है, gradually adds noise to the data over a series of steps until it it's completely random.
एक डेटा है जिसकी मुझे अच्छे तरीके से समझ आ रही है कि ये डेटा कोई एक ख़ास चीज़ है। मिसाल के तौर पे मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ, मैं एक तस्वीर हूँ अगर, अब इस तस्वीर के अंदर मैं इतना नॉइज़ ऐड कर दूँ, इतना नॉइज़ ऐड कर दूँ कि आपको मैं नज़र आना बंद हो जाऊँ। तो बेसिकली मैंने क्या किया है, मैंने तस्वीर को डिफ्यूज़ कर दिया है, ठीक है, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ बाय एडिंग नॉइज़ मैं इसको डिफ्यूजन प्रोसेस के अंदर ले आया हूँ। यानी कि जितना भी नॉइज़ पूरे एनवायरनमेंट के अंदर है सारा नॉइज़ मैंने तस्वीर पे डाला और तस्वीर पे डालने के बाद तस्वीर इतनी रैंडम हो गई, इसको बोलते हैं forward process of diffusion model. आप सबसे पहले क्या करते हैं, अब ज़रा दोबारा देखिएगा, you gradually add noise to the data over a series of steps until it's completely random. अब हमारे पास जब तक वो तस्वीर की शनाख्त ख़त्म नहीं हो जाती तब तक हम नॉइज़ को ऐड करते हैं। समझ आ गई बात की? अब अगला स्टेप देखिएगा, रिवर्स प्रोसेस क्या करता है। Reverse process is actually called denoising, ठीक है। पहला डिफ्यूजन है यानी कि नॉइज़ को ऐड करना, इसको मैं नॉइजिंग भी बोल सकता हूँ और ये denoising. The model learns to reverse the diffusion process iteratively removing noise to reconstruct data from noise. अब हम क्या कर रहे हैं, अब ज़रा गौर से सुनिएगा। जिस तस्वीर को हमने ख़राब किया था नॉइज़ ऐड कर करके कर करके कर करके, अब उस नॉइज़ से मॉडल दोबारा से एक नई तस्वीर बनाएगा जिसको हम डी नॉइजिंग बोलते हैं। And this process is actually called reverse process of diffusion model. Forward में क्या आपने नॉइज ऐड किया, रिवर्स में क्या एक नई चीज़ बन गई उससे, ठीक है। तो वो जो नई चीज़ बननी है वो बेसिकली पिछले पैटर्न्स की बेस पे ही बननी है। generative ai का भी मकसद यही है, पहले आप कोई चीज़ ट्रेन करते हैं, ट्रेन करने के बाद उसमें से आप उसको नई चीज़ की तरफ लेके जाते हैं। So we have two processes, forward process जिसको हम डिफ्यूजन बोलते हैं एंड then reverse process जिसको हम डी नॉइजिंग बोलते हैं। यानी कि हमने नॉइज़ ऐड किया, चीज़ों को डिफ्यूज़ किया, डिफ्यूज़ करने के बाद हमने उसको डी नॉइज़ किया, यानी कि दोबारा से उस तस्वीर से रिकंस्ट्रक्ट किया हमने डेटा नॉइज़ से। तो आप ऐसे समझ लें कि ये डिफ्यूजन का जो प्रोसेस है, जैसे हमने गैन्स के अंदर देखा था, सिर्फ सिंपली गैन नहीं है ये, बेसिकली हम गैन में क्या करते थे, अपने पास एक लेटेंट स्पेस बनाते थे, ठीक है। और अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे लेटेंट स्पेस की बजाय हम उसी तस्वीर के अंदर नॉइज़ ऐड कर देते हैं और बाद में उसको डी नॉइज़ कर लेते हैं। सिंपल ये दो प्रोसेस के साथ आपका डिफ्यूजन मॉडल जो है वो काम करता है। यहाँ तक समझ आ गई है, adding noise and taking the noise reverse और उसमें से नया कोई डेटा रिकंस्ट्रक्ट कर लेना। मैं एक मिसाल देता हूँ, एक छोटी सी मिसाल आपको देता हूँ। कभी याद है आपने बचपन में या स्कूल के अंदर कोई चीज़ लिख रहे होते थे और आपसे गलत लिखा जाता था और उस, उस पॉइंट पे आपके पास रेजर या रबर नहीं होती थी उसको मिटाने के लिए, ठीक है, उसको मिटाने के लिए आपके पास रेजर या रबर नहीं थी, तो उस वक्त आप क्या करते थे, उसके ऊपर कर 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 क्रिस क्रॉस निशान लगा देते थे कि ये मैंने लिखा है लेकिन ये गलत है, ठीक है। अक्सर औक़ात चेक बुक्स के ऊपर भी वैसे निशान लगा देते हैं। सो यूजुअली क्या होता है, वो जो नॉइज़ ऐड करना है वो बेसिकली वो क्रॉसेज लगाने के बराबर ही आप समझ लें, यानी कि उस चीज़ की आइडेंटिटी ख़त्म करते थे, यानी कि दो लिखा है और यहाँ पे तीन लिखना था, आप दो को ऐसे क्रॉस कर देते थे। सेकेंडली आप ये भी करते थे कि दो लिखने के साथ ही नीचे एक डंडी से बना देते थे। सो बेसिकली ये वही चीज़ है, आप एक चीज़ को डिफ्यूज़ कर रहे हैं एंड देन आप रिवर्स उससे अपना जो भी इंफॉर्मेशन है वो वापस भी ले रहे हैं। मिसाल के तौर पे रिवर्सिंग क्या है, जो आपने ऐसे ऐसे करके लिखा था, अगर उसको आप मिटाने वाली प्रोसेस को या करो क्रिस क्रॉस करने वाले को दोबारा से रिवर्स कर लें, that's called denoising. So noising and denoising, समझ आ गई बात की। अब देखते हैं टाइप्स ऑफ डिफ्यूजन मॉडल कितनी किस्म की है। Diffusion models vary based on application domain और architecture. For example, discrete diffusion models, ये वो वाले मॉडल होते हैं which are being used for discrete data like text और कैटेगरीज, ठीक है। डिस्क्रीट डेटा एक ऐसा डेटा होता है जिसमें कैटेगोरिकल, अ, चीज़ें होती हैं या टेक्स्ट होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं डिस्क्रीट डिफ्यूजन मॉडल। फिर कंटिन्यूस डिफ्यूजन मॉडल होते हैं जिसमें हम कंटिन्यूस डेटा को देखते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें जो है डिनॉइजिंग डिफ्यूजन प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल्स, जिसको डी डी पी एम्स भी बोलते हैं, and then improved denoising diffusion probabilistic models, ये उसी की इंप्रूव्ड टाइप है, यानी कि जो कॉन्टिन्यूस डेटा ये हमारा ऐसा डेटा जिसके अंदर नंबर्स होते हैं उसको डील करते हैं। फिर हमारे पास कंडीशनल, कंडीशनल डिफ्यूजन मॉडल्स होते हैं जिनमें, अ, ये जनरेट करते हैं data conditions on inputs. For example DALL E जो है हमारा from image to from, uh, take images from text, ये कंडीशनल डिफ्यूजन मॉडल है। कंडीशंस क्या होती हैं कि आप स्पेसिफिकली बताते हैं कि ये वाली चीज़ बनाओ। मैं एक मिसाल देता हूँ, दुनिया में जितनी तस्वीरें हैं अभी तक जितनी भी आपने अपलोड की है ना ऑनलाइन, वो सारी की सारी अगर आप उसकी, उसके ऊपर मॉडल ट्रेन करना है, आप सभी को नॉइजिंग में डालेंगे, उनको नॉइज़ करेंगे, डिफ्यूज़ करेंगे इमेजेस को, तो आपके पास एक ऐसी इमेज आ जाएगी जिसका कोई भी एक आप कह सकते हैं कि हमारे पास प्राइवेसी नहीं है, उसका कोई प्राइवेसी इशू नहीं है। मतलब मेरी तस्वीर अगर ऑनलाइन है, अगर इसे कोई यूज़ कर रहा है और मेरी आइडेंटिटी वो नहीं रहती उस तस्वीर में, सो इट्स फाइन, प्राइवेसी का कंसर्न ही नहीं आ रहा अभी तक के लिए, कोई कोई पॉलिसीज मुहैया नहीं है। So what they do, they actually create noised images और उससे दोबारा से इमेजेस जो हैं दोबारा बनाते हैं फ्रॉम टेक्स्ट। अब कंडीशनल डिफ्यूजन मॉडल क्या होते हैं, मैं कंडीशन देता हूँ। फॉर एग्जांपल एक तस्वीर बनाओ जिसके अंदर एक औरत बैठी हो हिजाब पहन के, सो ऑब्वियसली उन्होंने वो वाली तस्वीरें या वो वाला नॉइज़ लेना है जहाँ पे हिजाब के लेबल्स पड़े हुए हैं या similar to that kind of conditions अगर कोई उसके पास डेटा पड़ा हुआ है। And then they can actually pick up some other diffusion models और उसी के थ्रू वो कंडीशंस लगा के उन चीज़ों को ले लेंगे। सो कंडीशनल बेस्ड जो मॉडल्स हैं जिसके आप इमेज क्रिएट कर रहे हैं बेसिकली वो आपका डाली टू या कोई भी आपके पास जो मॉडल है वो बेसिकली कंडीशनल डिफ्यूजन मॉडल्स हैं। फिर लेटेंट डिफ्यूजन मॉडल्स होते हैं, ये क्या करते हैं, ये ऑपरेट करते हैं latent spaces for efficiency and flexibility. तो अगर आपके पास लेटेंट स्पेसेस भी हो और लेटेंट स्पेसेस में से डेटा उठा के आपने रिवर्स प्रोसेसिंग करनी हो, इसको बोलते हैं लेटेंट स्पेस डिफ्यूजन मॉडल्स या लेटेंट डिफ्यूजन मॉडल।
इसके बाद गाइडेड diffusion mdoels होते हैं, ऐसे model which use additional networks for more control over outputs, like CLIP guided models for image generation from text. इसके अंदर क्या होता है, आप इतना ज़्यादा प्रॉम्प्ट लिख देते हैं नेगेटिव पॉजिटिव, और आप कंट्रोल करते हैं चीज़ों को, इनको बोलते हैं गाइडेड मॉडल्स, यानी कि एक एक बारीक बीनी आप बता रहे होते हैं। मिसाल आपको देता हूँ, डाली के अंदर अगर आप कोई भी प्रॉम्प्ट लिखेंगे तो आपको ऐसे इमेज बन के आ जाएगी, ठीक है। एंड सिमिलर वे में अगर आप किसी क्लिप बेस्ड मॉडल के अंदर या C L I P guided model के अंदर कोई चीज़ लिखते हैं, आप साथ में गाइड भी करते हैं कि इसके बालों की लेंथ इतनी होनी चाहिए, इसके नाक इतना तीखा होना चाहिए, यूरोपियन आंखें होनी चाहिए, स्किन जो है वो एशियन होनी चाहिए, एंड एट द एंड आप कुछ भी बना सकते हैं इससे, ठीक है। So these kind of things actually work as a multi model as well in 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 kind of ChatGPT और सम अदर स्टफ। सो ये आपको पता है कि हमारे पास कुछ इस तरीके से टाइप्स मौजूद हैं। एप्लीकेशंस की बात करते हैं। यूजुअली आपके पास जो एप्लीकेशन है, जस्ट अ मिनट, एप्लीकेशन जो आपके पास इस वक्त मौजूद हैं वो इमेज जनरेशन के लिए हैं, क्रिएटिंग रियलिस्टिक इमेजेस और art work, then audio synthesis के लिए भी, जनरेटिंग म्यूजिक, स्पीच और साउंड इफेक्ट्स, इसके लिए भी ये यूज़ होता है। मॉलिक्यूलर डिज़ाइंस के लिए ये यूज़ होते हैं, for example for drug discovery by generating molecular structure, और इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल जो आपके पास अल्फाफोल्ड 2 है। एंड देन टेक्स्ट जनरेशन, आप बेसिकली अडेप्ट कर सकते हैं डिफ्यूजन मॉडल को फॉर जनरेटिंग टेक्स्ट, यानी आपने जितनी भी किताबें आज तक पब्लिश हुई हैं अगर उस पर मॉडल ट्रेन करना है, you can actually denoise them, noise them, उनके अंदर कोई ऐसी रैंडम चीज़ें डाल दें और वो टेक्स्ट की एक स्ट्रक्चर बन जाएगी, and then you can reconstruct your new text from the original text. So basically ये सारे काम आप कर सकते हैं। अब बे-, अब कहाँ पे चेंज होना ज़रूरी है एवोल्यूशन एंड रिसर्च के अंदर? The field is rapidly evolving and with new research improving efficiency, quality and applicability. खासतौर पे diffusion models are at the forefront of generative modeling, continually expanding their capabilities. Believe me, आज से एक साल पहले जहाँ पे डिफ्यूजन मॉडल पड़े हुए थे उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रूव्ड वर्जन्स में आ चुके हैं। There are many types of diffusion models out there which works to generate new images, और ऐसी क्वालिटी की हाइपर रियलिस्टिक इमेजेस आपके पास आती हैं प्रॉम्प्ट के थ्रू कि people can not even understand. और आज हम एक मॉडल के बारे में बात करेंगे जो वीडियो के अंदर भी आ चुका है, जिसका नाम है सोरा। सोरा ए ओ वाला सोरा नहीं है कि मेरा सोरा, ये सोरा मॉडल है। ये, ये बेसिकली रिसेंटली लॉन्च हुआ है और ये मॉडल ओपन ai की तरफ से है और ओपन ai ने इसे लॉन्च किया। वीडियो भी क्रिएट कर सकते हैं generative ai के through, and that's what we are going to talk about today as well. लेकिन उससे पहले हम एक दे-, एक चीज़ देखते हैं कि diffusion model represent a significant advancement in generative modeling, offering flexible and flexible and power solutions across various domains. So सिर्फ इमेज जनरेशन, ऑडियो जनरेशन के अंदर ही नहीं, वीडियो के अंदर भी ये आ चुकी है चीज़। और वो लोग जो, अ, डिफरेंट किस्म के, अ, generative ai के ऊपर काम कर रहे हैं, दे नो कि डिफ्यूजन मॉडल जो है बेसिकली एक एडवांस टेक्निक हमारे पास ऑलरेडी प्रेजेंट है। अब हम बात करते हैं कि हम किस तरीके से डिफ्यूजन मॉडल को यूज़ कर सकते हैं and how many diffusion models are out there. ये आपकी छोटी सी असाइनमेंट भी है, इसको मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ कि आपने एनलिस्ट करना है, enlist the names of diffusion models out there with their capabilities and price tags. अगर कोई फ्री है तो वो भी, जो फ्री नहीं है वो भी। सो, इससे क्या होगा, हमारे पास एक लिस्ट आ जाएगी जो हेल्प करेगी हमें, हमें हाइपर रियलिस्टिक इमेजेस बनाने के लिए। तो ये असाइनमेंट आपको हेल्प करेगी टू अंडरस्टैंड कि आप किस तरीके से चीज़ों को समझ सकते हैं। तो ये मैंने असाइनमेंट का जो है वो इसी के अंदर ही पेस्ट कर दिया है, ये नोटबुक आपको मिल जाएगी and then you can actually learn के diffusion mdoels कैसे काम करते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया diffusion mdoels क्या होते हैं और किस तरीके से काम करते हैं। अब हम अगले लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं कि tensorflow को यूज़ करते हुए diffusion mdoels हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तैयार हैं आप? चलें लेट्स सी। समझ तो गई होंगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और हमारी तरफ से ये छोटी सी सेलिब्रेशन आपके सामने आती रहेगी अगर आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे। अगर आप नहीं करते तो फिर भी कोई मसला नहीं है, we are still happy and we can use different kind of generative AI. और ये generative ai है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ based on the computer vision, ठीक है। लुक, ओके।